Noida sector 93A स्थित एमराल्ड कोर्ट में बने सुपरटेक Twin Tower को गिराने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। 28 अगस्त को करीब 30 मंजिला ऊंची इन दो इमारतों को ध्वस्त किया जाएगा। इसे ढहाने के लिए दोनों टावरों में बारूद लगाने का काम भी पूरा कर लिया गया है। चलिए हम आपको बताते हैं कि सुपरटेक के Twin Tower को आखिर क्यों गिराया जा रहा है। नवंबर 2004 में न्यू ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी नोएडा ने एक हाउसिंग सोसाइटी के निर्माण के लिए सेक्टर 93A में सुपरटेक को जमीन का एक भूखंड आवंटित किया था। 2005 में न्यू ओखला औद्योगिक विकास क्षेत्र भवन विनिमय और निर्देश 1986 के तहत भवन योजना को मंजूरी मिली, जिसके तहत कुल 14 टावरों और एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के निर्माण को मंजूरी दी गई। सुपरटेक लिमिटेड ने नवंबर 2005 में एमराल्ड कोर्ट नाम से एक ग्रुप हाउसिंग सोसाइटी का निर्माण शुरू किया। जून 2006 में सुपरटेक को उन्हीं शर्तों के तहत अतिरिक्त जमीन आवंटित की गई। दिसंबर 2006 में 11 फ्लोर के 15 टावरों में कुल 689 फ्लैट्स के निर्माण के लिए प्लान में बदलाव किया गया। 2009 में सुपरटेक ने नोएडा प्राधिकरण के साथ मिलीभगत कर Twin Tower का निर्माण शुरू कर दिया। ये T16 और T17 tower थे। इसे लेकर यहाँ के रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन ने विरोध करना शुरू कर दिया, क्योंकि उनकी सोसाइटी के ठीक सामने, जिसे नोएडा अथॉरिटी ने पहले ग्रीन बेल्ट बताया था, वहां ये विशालकाय टावर खड़े हो रहे थे। सुपरटेक ट्विन टावरों के निर्माण के दौरान अग्नि सुरक्षा मानदंडों और खुले स्थान के मानदंडों का भी उल्लंघन किया गया था। इन टावरों के निर्माण के दौरान NBR 2006 और NBR 2010 का उल्लंघन किया गया था, जिसके मुताबिक इन बिल्डिंगों के निर्माण के दौरान पास की अन्य बिल्डिंग के बीच उचित दूरी का ख्याल नहीं रखा गया था। नेशनल बिल्डिंग कोड NBC 2005 को भी ताक पर रखकर इनका निर्माण किया गया। NBC 2005 के मुताबिक ऊंची इमारतों के आसपास खुली जगह का प्रावधान है। टावर T17 से सटे खुली जगह लगभग 20 मीटर होनी चाहिए थी। 9 मीटर का स्पेस गैप उससे काफी कम है। सुपरटेक ट्विन टावर T16 और T17 का निर्माण यूपी अपार्टमेंट्स एक्ट का भी उल्लंघन है। क्योंकि मूल योजना में बदलाव किया गया था, लेकिन बिल्डर ने मूल योजना के खरीदारों की सहमति नहीं ली थी। जिस एरिया को सुपरटेक ने अपने ग्राहकों को पहले ग्रीन एरिया में दिखाया था, बाद में धोखे से उसी में दो बड़े टावर खड़े कर दिए गए। ब्रोशर में ग्रीन एरिया देखकर घर खरीदने वालों के लिए ये एक ठगी से कम नहीं था। सुपरटेक ट्विन के खिलाफ 2009 में एमराल्ड कोर्ट के रेजिडेंट्स ने कानूनी लड़ाई लड़ने का फैसला किया, जिसके बाद 2010 में इसके खिलाफ कोर्ट में याचिका दायर की गई थी। मामले में एक्शन न होने पर सोसाइटी के लोग 2012 में इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचे थे।